मेरे को तो अपनी गाड़ी को अप्ग्रेड करना बेहद पसंद है अभी इसमें पहले डूल चानल डाश कैमरा लगा हुआ था मुझे लगा अगर कुछ नई चीज आ जाए मार्केट में तो लेने में क्या दिक्कत है तो मैंने मंगवा लिए रेड टाइगर का थी चानल बॉक्स ऑपन करने के बाद सबसे पहले मिलेगा एक यूजर मैनूल एक क्विक स्टाट गाइड दो एलेक्ट्र स्टिकर यह इसका जीपिस एनेबल माउंट कैमरा का यह कैमरा की पावर केबल भी 12 वोल्ट अडेप्टर यह रेर कैमरा विदिट्स केबल यह एक्स एक्स्ट और यहां पर एक memory card का slot है कोई भी class 10 का आप memory card लगा सकते हो 64GB का एक सही रहता है ज्यादा recording रखने के लिए नीचे पांच बटन से on off left right ताकि screen के अंदर आप navigate कर सेको settings के बीच में पीछे यहां पर 3.2 inches के display है यह camera है camera के उपर एक mic है और इस build quality अच्छी है unboxing देख ली अभी आते इसका fitting का time fitting में time काफी जाता है तो वह मैंने नहीं दिखा है बस मैंने a pillar b pillar c pillar को खोलते वे wiring पीछ लगा दिये वह camera आपको दिखाई दे रहा है तो installation complete हो चुकी है और यहां पर इसे mount कर दिया इसमें type c port से cable लेता है और यहां पर connected 12 volt का socket इसके साथ य port in case अगर आपको कोई और accessories के अंदर लगानी है तो आप लगा सकते हो रेर camera की cable यहीं से जा रही हो और यहां से मैंने इसकी पूरी wiring करी है और यहां से होते हुए वो rear camera मैंने लगा हुए अब यह on करने पे कैसा interface आता है वो मैं दिखा देता हूं गाड़ी को ignition पे डालने के में record करते हैं internal camera के around 4 infrared lights आती है for night vision recording और नीचे यहां पर इसमें बटन है जिस पर यहां पे आप एक बर अपना view एंगल चेंज कर सकते है एक बर प्रेस करोगे तो यह सिर्फ front का दिखाएगा फिर आप बीच का जो कि मैं बैठा हूं और फिर यह जो है पीछे का पीछ एक दिवारे चोटी सी वो दिखा रहा अब इसको road पे भी लेके जाएंगे मैं सारा आपको दिखा दूँगा सेम सारी चीजे जो है अगर आपको चेंज करने कुछ भी settings के अंदर जाना है तो आप इसकी mobile app है उसके अंदर भी जाके इनको सब settings को change कर सकते हो या फिर कुछ भी configuration करनी हो कर सकते हो तो अभी fitting होगे यह नक्की अब इसको road test के लिए लेके चलते कि इसकी video recording कैसी कैसी audio quality कैस आप डाल के देख लेते हैं कैसा क्या response है मेरी audio कैसी है मैं इसमें कुछ भी changes नहीं करूँ को correction नहीं करूँ audio video में कुछ भी नहीं है एक दम यह देखा कि कैसे है वेन्यू वाला बिना mirror में देखे काट देते हैं गाड़ी तो इस मामले में I feel confidence sometimes कि हाँ एक कैमरा है and if I need to कि अगर बात करें तो color distortion नहीं है कोई भी ऐसा रंग मतलब फेड नहीं है कि बहुत ही ज्यादा highlight कर दिया गया बिल्कुल भी ऐसा नहीं है नंबर प्लेट्स वेहिकल्स की विजिबल है एक सर्टें डिस्टंस के बाद जब आप जाओगे वेहिकल्स के नजदी तो आप अच्छे से दिखाई देंगे यह वीडियो का पिसकी मोबाइल आपके तू डाउनलोड कर सकते हैं फिर इनको मोब ठीक है आप इसका एंगल नहीं चेंज कर सकते हैं जब आगे वाले एंगल चेंज करेंगे कैमरा को ऊपर नीचे करेंगे इसका उसके साथ ही आटमेटिकली चेंज हो जाता है दोनों को सेप्रेट लिए आप चेंज नहीं कर सकते हैं तो गाड़ी का IRVM बीच में आरा है थो नहीं आएगी ओवर ओल ठीक है तो वाइड अंगल ठीक है मेरे को दोनों विंडोस का दिखाए देरा तो यह बहुत अच्छा एडिशन है अगर अप्त चानल कामरा लिए तो साइड की भी सरविलेंस रहती नहीं किस कभी आपके साथ कोई गड़ब होती है काड़ी में कोई पीछे से कुछ समान चुरा के निकल जाता है तो आपके पास यह प्रूफ रहेगा तो प्रोवाइड एजन एविडेंस अब बात कर लेते हैं रियर कैमरा की क्वालिटी की देखो इसका भी कलर डिस्टोर्शन नहीं है आपको रियल कलर के ओल्मोस्ट ही देखने को मिलेगा कोई बहुत ज़्यादा ब्राइट डल कलर नहीं मिलेंगी इसमें भी आप गाडियों के नमबर रीड कर सकते हैं जब आपके नजदीक होते हैं या फिर आप रिकॉर्डिंग निकालें बाद में और इजली उसको देख सकते हैं ऑवराल क्वालिटी अच्छी है तीनों कैमरा की और यह भी 1080 पी में रिकॉर्ड करते हैं और जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे होते हैं तो यह की काइंड ओ स्क्रीन सेवर सामने आ जाता है जिसमें डिरेक्शन बताता है प्लस आपकी गाड़ी की उस वक्त स्पीड क् करते हैं अब अगर बात करें नाइट टाम रिकॉर्डिंग की और शुरुवात करेंगे फ्रेंट कैमरा के साथ तो यहां भी वीडियो क्लारिटी काफी अच्छी है कोई लाइट से ऐसा फट नहीं है कैमरे के अंदर तो मतलब वो स्प्रेड नहीं हो रही है तो आपको क्ला काडिवें के नमर प्लेट से रीड करो कि तो वह भी आप कर सकते हो बात के आपके एप्लेट करते हैं वीडियो आपके सामने है आप जैस की क्लारिटी ब्लाइटि नकोरों करोगे तो शायर यह थोडब यह तो ऑपको एफेक्ट दे देगा क्योंकि इसमें इंफराइड ला लाइट सी दिस कैमरा के उपर पटरें फिर भी लाइट थोड़ी बहुत फैलरी जादा ऐसा कुछ निया तो आप अहां क्लियर देख सकते वैसे गाड़ी के अंदर क्या चल रहा है अब यह रियर कैमरा के रिकोर्डिंग गाड़ियां अगर आपके जस्ट पीछे रहती है तो ऐसा कुछ आपको दिखाई देगा हलांकि इसमें आप नमबर प्लेट्स रीड नहीं कर पाऊ गया अगर पीछ वाली गाड़ियां बहुत तेज बीम मार रही है या हाई बीम पर चला रहे है लेकिन हां इतना जरूर है कि आपको एक पीछे का ट्राफिक का आईडिया जरू निए थृट वाला वाल मार एक फून आपको पता ही कैसे होते हैं So guys this was all about this video and check out this dash camera link has been provided in the description box New Red Tiger F17 3 channel dash camera, market में नहीं चीज़ है, इसको जरूर जाके देखना है and bite for your car, thank you